सो हाय गाइस, मेरा नाम है नितिन और आप सभी का स्वागत है nitin meena यूट्यूब चैनल में। दोस्तों ये हमारा कमेंट बॉक्स है। कमेंट बॉक्स थोड़ा सा डिफरेंट हो गया है। कैसे, मैंने एक लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि भाई मुझे ये बताओ कि कोई हमें वीडियो में क्वेश्चन करे फिर मैं उसका आंसर करूँ तो वो कैसा रहेगा, तो बहुत लोगों को पसंद आया था और ये हमारा सेकंड होने वाला है। पहले हमने ऑलरेडी एक वीडियो इस पर बना दिया है। तो यहाँ पर हमारे साथ है शिवम। शिवम के बहुत सारे डाउट्स हैं, उनको हम लोग सुनेंगे, बाद में वो कैसे कर सकते हैं इस पर काम, क्या क्या चीज़ें निकल के आती है, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। आप भी उन्हें कोई सजेशन देना चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स में उन्हें बता सकते हो कि भाई आप ऐसा नहीं ऐसा कर सकते हो, आप भी बता सकते हो भाई। तो जो एक्सपीरियंस लोग हैं उनसे मेरा रिक्वेस्ट है कि आप भी शिवम को गाइड कर सकते हो। तो पहले हम शिवम का वीडियो देख लेते हैं कि वो क्या पूछते हैं। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ में आपके भी कोई डाउट होना तो भाई ये जो नंबर आपको दिख रहा है स्क्रीन पर, ये मेरा WhatsApp number है। आपका वीडियो एक शूट कर लेना, जैसे कि शिवम ने भेजा है मुझे भेज देना। जब भी टाइम मिलता है एक वीक के अंदर वो मैं आपको आंसर उसका कर दूंगा। तो पहले हम शिवम का वीडियो देख लेते हैं।
Good morning sir. Sir मेरा नाम शिवम सिंह है, मैं बीएससी थर्ड ईयर का स्टूडेंट हूँ। सर मैं आपके यूट्यूब चैनल को पिछले छः महीने से फॉलो करता हूँ। मेरा आ, सर मैंने selling skill, communication skill, body language पे वीडियो लेक्चर्स अटेंड किया है। मैंने सर सेल्स की किताबें भी पढ़ी हैं, लेकिन सर मेरे पास प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं है। मैं अभी कहीं जॉब नहीं किया हूँ, मैं टोटल फ्रेशर हूँ। और सर मेरा स्ट्रेंथ ये है कि मैं बहुत हाईली एनर्जेटिक हूँ और मैं और सर आ, मैं अपने सीनियर्स के द्वारा बताए गए पूरे आ, जो भी बताया जाएगा उसको अच्छे से इम्प्लीमेंट करूँगा। और हाँ, मेरा क्वेश्चन ये है सर कि मेरा आ, जो एग्ज़ाम है वो दो महीने बाद होने वाला है और मुझे जॉब की रिक्वायरमेंट अभी है सर। ठीक है, बीएससी थर्ड ईयर का एग्ज़ाम मेरा दो महीने बाद होने वाला है और सर मुझे जॉब की रिक्वायरमेंट अभी है। और सर हाँ, क्या मुझे जॉब मिल सकती है सर? क्योंकि ओवरऑल सेल मैं दे सकता हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि मैं सेल कर सकता हूँ और मैंने सेल्स का नॉलेज भी इकट्ठा किया है और टाइम के साथ साथ मैं इसको अपडेट करता रहूँगा, बढ़ाता रहूँगा, अपग्रेड करता रहूँगा। और सर मुझे आपके गाइडेंस की ज़रूरत है। सर प्लीज़ गाइड भी, क्या मुझे जॉब अभी मिल सकती है क्या?
सो गाइस यहाँ पे शिवम का वीडियो देखने के बाद एक ही चीज़ आती है, वो है कि भाई ये बोलना चाहते हैं हाईली एनर्जेटिक है ना। बहुत अच्छी बात है भाई शिवम, क्योंकि इस फील्ड में आने के लिए आपको बहुत एनर्जेटिक रहना पड़ता है। मतलब आप सेल्फ मोटिवेट बनते हो, आप सेल्फ स्टार्ट बनते हो, मतलब आपने अपने ओर से इतनी सारी चीज़ें सीख ली कि भाई उन्होंने कुछ कोर्स भी करे, मार्केटिंग के बारे में थोड़ा बहुत पता है। बाकी एक चीज़ वो बोल रहे हैं कि भाई प्रैक्टिकल नॉलेज अलग रहता है और जो हम थ्योरेटिकल पढ़ते हैं वो अलग रहता है। बिल्कुल सही बोला है। बाकी अगर आपको पता है ना, थोड़ा बहुत आपने पढ़ा है ना भाई, तो वो ज़रूर आपको हेल्प करने वाला है। तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं सोचना है इसके बारे में। और आपकी बात करते हैं हम जो आपके डाउट्स हो उस पर पहले बात कर लेते हैं। देखो ये क्या है कि इनको जॉब की रिक्वायरमेंट है और इनको अभी टाइम है कि अभी इनका दो महीने बाद एग्ज़ाम है, उसके बाद इनका रिजल्ट आने वाला है। तो भाई आपको टाइम लगेगा, मतलब चार पाँच महीने छः महीने लग सकते हैं, तब आपका रिजल्ट आएगा, उसके बाद आप जॉब सर्च करोगे। तो देखो जॉब तो ट्वेल्थ बेस पे भी मिल जाती है और आप जिस कंडीशन में हो यहाँ पे भी मिल जाएगी, बट आपके आपको बहुत ज़्यादा सर्च करना पड़ेगा। सो भाई आपको मेरा एक ही सजेशन है कि प्लीज़ चार पाँच महीने अपने आप को दे दो। जैसे ही आप अपने आप को चार पाँच महीने दोगे, आपने सेल्स वगैरह की सारी चीज़ें सीख लिए, तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि थोड़ा इंटरव्यू का प्रिपरेशन भी कर लो, जो इंटरव्यूज़ वगैरह कैसे होते हैं, बॉडी लैंग्वेज वगैरह कैसे होती है, इस पर एक बार और प्रिपेयर कर लो, आपको बहुत अच्छी कंपनी मिलेगी। क्योंकि अभी आप सर्च करोगे भाई अभी graduation नहीं हुआ, आपको पचानवे परसेंट कंपनियां तो मना ही कर देगी, जो पाँच परसेंट कंपनी बचेगी बहुत छोटी होगी, टाइम टू टाइम सैलरी दे या नहीं दे कोई इसका भरोसा नहीं, मिलेगी भी या नहीं मिलेगी कुछ नहीं बोल सकते। इसीलिए भाई पाँच महीने छः महीने टाइम लो, है ना। इतना टाइम लिया है अभी तक graduation तक, तो अभी और थोड़ा सा टाइम ले लो, प्रिपरेशन अच्छी कर लो, इंटरव्यू का प्रिपरेशन कर लो, सबसे मेन थिंग, और बॉडी लैंग्वेज है ना, ये दो चीज़ों पर काम कर लो। जैसे ही आपके पास फाइनल का मार्कशीट आता है बिल्कुल आप जाओ और फिर आपको कोई भी कंपनी मिल जाएगी। तब तक आपको क्या करना है ये भी सुन लो, तब तक आपको एक चीज़ करना है भाई, अपने कॉन्टैक्ट बनाओ, दस तरीके एमआर वैकेंसी पता करने का वीडियो है वो देख लो और अपने कॉन्टैक्ट बना के रखो, ताकि छः महीने बाद आपको वैकेंसी सर्च नहीं करना पड़े। जैसे ही छः महीने हो आपके इतने सारे कॉन्टैक्ट हो कि आप कहीं से भी पता करके एक वैकेंसी निकाल सकते हो और उसमें इंटरव्यू दे सकते हो। तो भाई वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो प्लीज़ बताइएगा, और आपका कोई सजेशन हो, जो लोग एक्सपीरियंस लोग हो या जिनको छः सात महीने का एक्सपीरियंस या फिर फ्रेशर भी है, इनको कोई एडवाइस करना चाहते तो वो भी कर सकते कि भाई आप क्या क्या कर सकते हो या इनके पास फ्री टाइम है, तो आप भी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में सजेस्ट करिएगा। So thank you very much. आपके भी कोई डाउट्स हो तो इसी तरीके के आप भी वीडियो मुझे भेज सकते हैं।